कहा जा रहा था कि Railway alp वैकेंसी के मुद्दे पर Manish kashyap का विरोध खान सर ने किया है, Manish kashyap का विरोध vipin sir ने किया है, लेकिन हमने उस सड़क छाप शिक्षक को ढूंढ निकाला है जो कि Manish kashyap को दोगला पत्रकार कह रहा था, Manish kashyap को लापता पत्रकार कह रहा था। और उस शिक्षक के बारे में जब हम आपको बताएंगे तब आप हंसने को भी मजबूर हो जाएंगे कि दरअसल वो अज्ञानी शिक्षक है, वो जाहिल है और वो इतना बड़ा गवार है कि उसे ठीक से हिंदी तक लिखने नहीं आता है। और जब सच्चाई हम आपको बताएंगे तब आप हंसते हंसते आपका पेट दुखने लगेगा। तो इस तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में बने रहे हमारे साथ, हम आपको सच्चाई बताने जा रहे हैं। और जब उस Teacher का सड़ा हुआ चेहरा आप देखिएगा तब आप सोचिएगा कि आपके घर में अगर कोई सबसे पुराना जूता है तो उस जूता को निकाल करके इस Teacher की इतनी ज़्यादा पिटाई की जाए, और इसे Teacher कहना भी गलत होगा क्योंकि एक सड़क छाप, एक रिक्शा ठेला चलाने वाला व्यक्ति जो होता है वो भी इससे ज़्यादा तेज होता है। अगर इसकी तुलना हम रिक्शा ठेला चलाने वाले किसी व्यक्ति से भी अगर करते हैं तो उस रिक्शा चलाने वाले व्यक्ति का अपमान होगा। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सही हृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल पिछले दस दिनों से काफ़ी हंगामा मचा हुआ है और सोशल मीडिया पर Manish kashyap का लगातार विरोध किया जा रहा था। इसके बाद Manish kashyap भी लाइव आए थे और दरअसल उन्होंने शिक्षकों को चेतावनी दे दी थी, धमकी भरे लहजों में कह दिया था, बहुत सारे सवाल उन्होंने किए थे। हम हालांकि उस पर पहले बात कर चुके हैं, इसलिए इस पर विशेष कोई बात नहीं करेंगे। अभी आपके सामने एक स्क्रीनशॉट चल रहा होगा, अभी आपके सामने एक स्क्रीनशॉट चल रहा होगा और उसमें आप एक यूट्यूब वीडियो का लिंक देख पा रहे होंगे। आपके स्क्रीन पर जो तस्वीर चल रही है उसे जरा ध्यान से देखिए और उसे पढ़िए, और उस पर आपको पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि इसमें लिखा हुआ है कि जायदा, ज़्यादा को ज़्यादा ठंड लग रहा है को लिख दिया गया है जायदा ठंड। ये ठंड क्या होता है, ये ठ न टबर्गी न आधा न और ड लिखा हुआ है, ये ऐसे तो ठंड लिखाता नहीं है। उसके बाद इसने लिखा है कि थोड़ा उठा दीजिए। ये दीजिए, दीजिए जो है वो कैसे लिखा जाता है, इसको दीजिए लिखने नहीं आ रहा है, इस व्यक्ति को ठंड लिखने नहीं आ रहा है, इस व्यक्ति को ज़्यादा लिखने नहीं आ रहा है, और ये व्यक्ति अपने आप को Teacher बताता है। यह उसी वीडियो का लिंक है जिस वीडियो में वो Teacher कथा तथा कथित Teacher Manish kashyap को गाली देने का काम कर रहा था, दोगला पत्रकार बता रहा था, लापता पत्रकार बता रहा था। और जब हमने खान सर की तमाम वीडियो सर्च की, विपिन सर की तमाम वीडियो सर्च की, तब उसमें हमको पता चला कि ना तो खान सर ने और ना तो विपिन सर ने Manish kashyap के खिलाफ एक शब्द भी बोला है ए Railway alp वैकेंसी के मुद्दे पर। लेकिन हमारे हाथ एक ऐसी वीडियो लग गई जो कि असल में दुश्मन है Manish kashyap का, और जो कि Manish kashyap को अपने वीडियो में गाली दे रहा था। अब जरा अंदाज़ा लगाइए कि जिस व्यक्ति को हिंदी ठीक से लिखना नहीं आता है वो क्या पढ़ाता होगा। हम आपको इस व्यक्ति का नाम नहीं बताएंगे, हम आपको इस व्यक्ति के चैनल का नाम नहीं बताएंगे, और उसका कारण सिर्फ यही है कि हम नहीं चाहते हैं कि आप इस भटियारा के चैनल पर जाइए और उसका व्यूज बढ़ाइए। हम नहीं चाहते हैं कि हमारे पाँच दस पचास ही लोग अगर इस वीडियो को अगर देखते हैं तो वो लोग इसको जान पाए। हम नहीं चाहते हैं कि ये लोकप्रियता हासिल कर पाए, चाहे झूठी लोकप्रियता हो या सस्ती लोकप्रियता हो। हम किसी प्रकार का इसका पब्लिसिटी या इसको प्रमोट करना नहीं चाहते हैं। हालांकि हम एक चीज़ आपको दिखाना चाहेंगे, और वो चीज़ क्या है, जब हमने, जब हम इसके अबाउट सेक्शन में गए, किसी भी चैनल का एक अबाउट सेक्शन होता है, और अबाउट सेक्शन में जब हम गए, अभी आपकी स्क्रीन पे चल रहा होगा डिस्क्रिप्शन, हमने ऊपर का काट दिया है, नीचे का भी काट दिया है, लेकिन इसका डिस्क्रिप्शन जो लिखा हुआ है उसे जरा जान लीजिए। लिखता है my name is Jeetu and I am bank PO and clerk qualified. यानी कि यह कह रहा है कि इसका नाम जीतू है, हालांकि इस नाम से इसका चैनल आपको नहीं मिलेगा, इसका चैनल का नाम कुछ दूसरा है और सर्च करने का प्रयास भी ना करें। जीतू ये अपना नाम बता रहा है और ये कह रहा है कि ये बैंक पीओ में क्लर्क, बैंक पीओ और क्लर्क जो है सो क्वालिफाइड है, और क्वालिफाइड होने के बावजूद भी इसने नौकरी नहीं की, इसने धंधा चुना लोगों को चुतिया बनाने का, लोगों को बुड़बक बनाने का। अब जरा सोचिए कि अपने आप को अगर बैंक पीओ भी अगर कह रहा है तो क्या एक बैंक पीओ को हिंदी लिखना नहीं आता? और सबसे बड़ी बात है कि कोई ऐसा शब्द हो जो कि भारी भरकम हो तो कहा जा सकता है, लेकिन इस ये ज़्यादा ज़्यादा जो है या ठंड जो है या दीजिए, ये एक ऐसे कुछ शब्द हैं जो कि हम रोज डेली डेली रूटीन में ये शब्द का उपयोग होता है, और जिसको ये शब्द तक लिखना ना आए उसके बारे में क्या कहा जाए। हम आपको बताते चले कि हमारे एक सब्सक्राइबर्स हैं, और जबकि सब्सक्राइबर नहीं उनको Positive India परिवार का सदस्य कहिए, लेकिन टेक्निकल भाषा में तो सब्सक्राइबर ही कहा जाता है। उनका नाम है एस के लाल। एस के लाल है वो, उनका आप चैनल सर्च कर सकते हैं, एस के लाल इंग्लिश ग्रामर करके शायद चैनल है उनका। वो काफ़ी अच्छी इंग्लिश जो है वो पढ़ाते हैं। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो उनके चैनल पर जाए, उनकी वीडियो को देखें और ज़रूर देखें। काफ़ी सज्जन व्यक्ति हैं और Teacher वैसा ही होना चाहिए। हम सबसे पहले ये क्लियर कर दें कि हम शिक्षकों का, हम शिक्षकों का काफ़ी आदर करते हैं और आदर और सम्मान करते हैं, और यही कारण था कि हमने विपिन सर के पक्ष में वीडियो बनाई थी, क्योंकि vipin sir की कोई भी गलती नहीं थी। हालांकि उन्हें टारगेट किया गया था, उनका नाम नहीं लिया गया था, लेकिन कुछ ऐसे भाषा में बात किया गया था जिससे vipin sir को टारगेट किया गया था, इसीलिए vipin sir के पक्ष में हमने वीडियो बनाई थी। लेकिन कुछ ऐसे भी Teacher हैं जो कि Teacher कहलाने के लायक नहीं है, कुछ ऐसे भी पत्रकार होते हैं जो कि पत्रकार कहलाने के लायक नहीं होते हैं, लेकिन वे खुद को सर्टिफाइड कर लेते हैं। उसी में से ये व्यक्ति है जो कि अपने आप को बैंक पीओ बताता है, जो अपने आप को क्लर्क बताता है। और सबसे बड़ी हैरानी की बात तो यह है कि इस व्यक्ति के पास लगभग दो मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, यानी कि दो मिलियन का आप सोचिए कि लगभग बीस लाख जिसके चैनल पर, लगभग बीस लाख जिसके चैनल पर सब्सक्राइबर्स हो और बीस लाख बच्चों को जो व्यक्ति पढ़ाता हो, वो कैसा व्यक्ति बीस लाख बच्चों को क्या शिक्षा देता होगा, ये सबसे बड़ी बात है। और आजकल तो सबसे ज़्यादा बच्चे जो हैं वो मोबाइल पे पढ़ते हैं। जब से कोरोना का दौर आया तब से ऑनलाइन क्लासेज और मोबाइल और लैपटॉप पर बच्चे पढ़ने लगे, और बच्चे इन लोगों से जो पढ़ते होंगे उन बीस लाख बच्चों के भविष्य के बारे में ज़रा कल्पना कीजिए कि जिस व्यक्ति को शुद्ध से हिंदी लिखना नहीं आता है वो बच्चों को क्या सिखाता होगा। वो बच्चों को अपनी तरह ही लफार बनाएगा, अपनी तरह ही आवारा बनाएगा। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि कहा जाता है कि नौवीं फेल व्यक्ति, नौवीं फेल व्यक्ति उप मुख्यमंत्री नहीं बन सकता है, तो क्या ऐसा व्यक्ति Teacher बनने लायक है क्या? क्या इसके लिए कुछ अब सरकार को भी यूट्यूब पर ऐसे शिक्षकों के लिए गाइडलाइंस लानी चाहिए, पत्रकारों के लिए गाइडलाइंस लानी चाहिए। आपको बताते चले कि यूट्यूब पर अस्सी प्रतिशत वीडियो जो बनती है वो फेक बनती है, उसमें झूठी जानकारी दी जाती है और झूठा ज्ञान, जो गंदा ज्ञान है, जो झूठा ज्ञान है, अल्प ज्ञान है, उसे पाकर व्यक्ति और ज़्यादा बेवकूफ़ी ही करता है, वो अच्छा तो बन नहीं सकता। और इसी पर बात करने के लिए हम आए थे और हमने उस दुश्मन को ढूंढ निकाला है। हालांकि हम उस व्यक्ति का आपको ना तो तस्वीर दिखा रहे हैं ना कुछ वैसा कर रहे हैं, क्योंकि हम उसके खिलाफ में वीडियो बना रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि खिलाफ में वीडियो बनाने पर कॉपीराइट स्ट्राइक दिया जाता है। अगर उसके वीडियो का अगर हम क्लिप भी यूज करते हैं, अगर उसका पिक्चर भी यूज करते हैं तो कॉपीराइट दिया जा सकता है। और ऐसा बुड़बक, ऐसा पागल व्यक्ति, ऐसा जाहिल व्यक्ति, ऐसा गवार व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। जो Manish kashyap को दोगला कह सकता है, Manish kashyap को लापता पत्रकार बता सकता है, वो तो आखिर कुछ भी कर सकता है। हम यहाँ पर सिर्फ एक चीज आपको बताने आए हैं और एक चीज और आप जान लीजिए कि Manish kashyap, Manish kashyap ने साफ-साफ कहा था कि वे डर गए थे कि पुलिस उन पर केस कर दे, पुलिस उन पर केस कर देगी, और उसी के कारण वे डर गए थे और उन्होंने नहीं किया। बाद में हालांकि जब उनको ट्रोल किया गया तो उन्होंने वीडियो बनाया और एक बात उन्होंने कहा कि हमारा जिस मुद्दे पर वीडियो बनाने का मन करेगा हम वही काम करेंगे ना। और ये कहना कहीं ना कहीं सही भी है। आप किसी को भी, आप किसी, कोई आपका बंधुआ मजदूर तो है नहीं, कोई भी व्यक्ति आपका बंधुआ मजदूर तो है नहीं कि आप जो कहिएगा वो सारी बात हम सुन ले। बाप आजकल बेटा का बात नहीं सुनता, बेटा आजकल बाप का बात नहीं मानता, और आप किसी से उम्मीद करते हैं कि वो आपके कहे पर चले तो ऐसा तो खैर हो नहीं सकता है। खैर हम आप लोगों से ऐसा कभी गुजारिश नहीं किए थे, लेकिन सभ्य भाषा में, लेकिन सभ्य भाषा में इस मास्टर के माँ बहन दादी नानी को आप लोग जरूर याद कीजिएगा। उसकी आप लोगों से हम कामना करते हैं, प्रार्थना करते हैं। जुड़े रहे हमारे साथ, हम ऐसे ही ऐसे चिंदी चोर टाइप के लोगों की पोल हमेशा खोलते रहेंगे। जुड़े रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।